हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUET 2023 के एप्लीकेशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। इसको लेकर क्या क्या अपडेट्स है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पहला अपडेट है कि जो है एनटीए इस वीक नोटिफिकेशन रिलीज़ कर सकता है जो एडमिशन कैलेंडर होने वाला है। दूसरी चीज़, चांसेस है, मैं बोल रहा हूँ चांसेस हैं कि जो है CUET इस ईयर से साल में दो बार हो। इस ईयर से चांसेस है साल में दो बार हो। एडमिशन कैलेंडर तो आपको इस मंथ देखने को मिल जाएगा। और आपके जो एडमिशन फॉर्म है, CUET का जो फॉर्म्स है, वो आपको फॉर्म फिल करने की जहाँ तक एक्सपेक्टेड डेट है वो फैब रहने वाली है, फरवरी में फॉर्म फिल किए जाएंगे। और आपका जो टेस्ट है वो अप्रैल एंड या फिर मई के फर्स्ट वीक से जो है टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, जिस भी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि फॉर्म में आपको वही सब्जेक्ट टेस्ट में देने हैं जो कि यूनिवर्सिटीज़ की रिक्वायरमेंट है। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स देंगे तो उसके कोई फ़ायदा नहीं होगा, बहुत सारे बच्चे एलिजिबल नहीं हो पाते। जैसे कि मैंने आपको सबसे अच्छा एग्जांपल दूँ, आप जो है पिछले आर्टिकल्स रीड कर लेना जो 2022 में आर्टिकल पब्लिश हुए कि CUET में फॉर्म कितना है, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कम हुए। CUET में आप देखेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट 6 लाख प्लस कैंडिडेट ने किया, लेकिन जब एडमिशन दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ का सेपरेट फॉर्म फिल करने की बात आई तो सिर्फ 2 लाख प्लस कैंडिडेट थे। क्यों? क्योंकि बच्चों ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया रहा था। तो ये गलती आप ना करें, इसलिए पहले से ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करके रखिए, ठीक है। बाकी कुछ भी अपडेट्स होगा, फॉर्म्स आएंगे, कैसे फिल करना होगा, ज़्यादातर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की वीडियो चैनल्स पे अपलोड है। आपको कोई डाउट हो, किसी टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए हो, आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे जल्द से जल्द वीडियो बना दी जाएगी। Thank you.